Kya Bolti Company कमाए बहुत मनी इनको लग रहा सागे कंडे अगले लग रहे बहुत फनी आपस मत कर।
तो हेलो फ्रेंड, कैसे हो? आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे। तो instagram पे ये जो Kya Bolti Company वाली इसी गाने पे ये जो रील है काफ़ी ज़्यादा वायरल चल रहा है। तो आप भी अपने वीडियो पे इस इस प्रकार का जो वीडियो बनाकर अपने रील को वायरल कर सकते हैं। तो ये कैसे बनेगा तो वीडियो पे बने रहिएगा, तभी आपको सब समझ में आएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि अगली वीडियो जो मैं एडिटिंग से रिलेटेड अपलोड करूं तो आपको इसी चैनल पे मिलता रहे। तो आप अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो एडिट करने के लिए आपको capcut ऐप का यहाँ पे यूज करना होगा। तो आप जो है इसको ओपन करेंगे तो न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे। तो मैं सिर्फ आपको बताने के लिए अपनी वीडियो को यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। तो मैंने जो है अपनी वीडियो यहाँ पे ऐड कर लिया है। तो हम यहाँ पे जो है ब्लरिंग वाला जो इफेक्ट लगाएंगे और ये जो बिजली वाली है वो भी इफेक्ट लगाएंगे और बॉडी इफेक्ट सब इसी ऐप से हम यहाँ पे लगाएंगे। तो इसका म्यूजिक मैं सबसे पहले बंद कर देता हूँ। अब हम यहाँ पे जो है ब्लरिंग वाला इफेक्ट लगाएंगे। तो ब्लरिंग वाला इफेक्ट लगाने के लिए आपको इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आना होगा। तो इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको यहाँ पे ती-, तीन इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो वीडियो इफेक्ट वाले वाले ऑप्शन पे आएंगे। तो वीडियो वाले इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको जो है प्ले स्टोर जाकर कोई एक वीपीएन यहाँ पे डाउनलोड करके कनेक्ट कर लीजिएगा। तो आपका जो वीपीएन है यहाँ पे कनेक्ट रहेगा, तभी ये सब ढेर सारा जो है इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो मैंने पहले से इसको कनेक्ट कर लिया है, तो आप वहाँ से कनेक्ट कर कर और अपना जो नेट है वो ऑन रखिएगा। फिर हम यहाँ पे जो है हेलो ब्लर वाला जो है इफेक्ट इसको हम यहाँ पे ऐड करेंगे। फिर यहाँ से इसको जो है एडजस्ट करेंगे, इसकी जो स्पीड पूरा कम कर देंगे और इसकी हम पूरा बढ़ा देंगे सौ परसेंट। फिर यहाँ से इसको हम राइट कर कर फिर इसकी हम थोड़ा लेंथ को थोड़ा कम कर देंगे। तो लेंथ को कम करने के बाद देखिए आपको प्ले करने के बाद कुछ इस प्रकार का देखने को मिलेगा। फिर हम यहाँ पे जो है बॉडी इफेक्ट लगाएंगे। तो बॉडी इफेक्ट लगाने के लिए बॉडी इफेक्ट पे आइएगा। तो बॉडी इफेक्ट पे आने के बाद आपको ये जो ट्रेंडिंग वाला इफेक्ट चल रहा है उसको ऐड करने के लिए आपको थोड़ा सा यहाँ पे आना होगा। तो आपको यहाँ पे ग्लोइंग लाइंस वाले ऑप्शन पे आना होगा। तो सबसे नीचे वाले ऑप्शन पे आप जाइएगा। तो ये वाला जो है काफ़ी ज़्यादा वायरल चल रहा है, तो इसको आप अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ढेर सारा है, आप अपना मनपसंद जो भी यहाँ पे ऐड करिएगा वो ऐड कर सकते हैं। फिर यहाँ से हम इसको राइट कर कर इसको हम थोड़ा इस पर एक बार क्लिक करके इसकी जो है थोड़ा यहाँ पे लगाएंगे। तो इतना होने के बाद अब हम यहाँ जो है एनिमेशन लगाएंगे इफेक्ट वाला। तो इसको हम बैक आएंगे। तो आपको सबसे पहले वीडियो को यहाँ पे चार बार कट लगाना है। तो आपको सबसे पहला कट जो है दो सेकेंड पे आइएगा, यहाँ से एक बार कट लगा दीजिएगा। फिर थोड़ा सा एक सेकेंड बाद आइएगा, चार सेकेंड के बाद आइएगा, फिर एक और कट लगा दीजिएगा। फिर यहाँ पे हम जो है पाँच सेकेंड के बाद एक और कट लगाएंगे। फिर थोड़ा सा आगे आने के बाद सात सेकेंड के बाद हम एक और कट लगा देंगे। तो हमने जो है यहाँ पे चार कट लगा दिया है। फिर अब जिस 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 वीडियो को कट किया था उस पर हम सबसे पहले क्लिक करेंगे, एनिमेशन वाले ऑप्शन पे आएंगे। एनिमेशन वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको ये जो है आपको जो है रॉक वाला ये जो है ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो इसको आप अपने वीडियो में ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ से हम इसको राइट कर देंगे। फिर दूसरा कट वाले ऑप्शन पे आकर एनिमेशन वाले ऑप्शन पे दोबारा आएंगे। तो कॉम्बो वाले ऑप्शन पे आने के बाद हम ये जो है सेकेंड वाला है इसको हम यहाँ पे ऐड करेंगे। फिर यहाँ से इसको राइट कर देंगे। अब तीसरा जो कट लगाया था उस पर क्लिक करेंगे। फिर एनिमेशन वाले ऑप्शन पे दोबारा आएंगे। फिर हम यहाँ पे जो ये जो रॉकी वाला है, रॉक वाला, तो इसको हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। फिर यहाँ से हम इसको राइट कर कर फिर ये जो चौथा कट लगाए थे उस पर क्लिक करने के बाद फिर दोबारा एनिमेशन वाले ऑप्शन पे आएंगे। कॉम्बो वाले ऑप्शन पे आने के बाद फिर सेकेंड वाला हम ऐड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का जो है इसकी जो है स्पीड आप इतना रख सकते हैं। फिर यहाँ से हम इसको जो है राइट कर देंगे। तो राइट करने के बाद अब हम यहाँ पे जो है बिजली वाला जो है इफेक्ट ऐड करेंगे। तो इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आइएगा, तो यहाँ पे वीडियो इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आएंगे। तो वीडियो इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आने के बाद ट्रेंडिंग वाले ऑप्शन पे आप नीचे आइएगा तो आपको जो है लाइटिंग वाला ये जो है इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो ये अपने वीडियो में ऐड करके यहाँ पे राइट कर कर इसकी जो है हम यहाँ पे यहाँ से ब्लरिंग के आगे हम इसको ऐड करेंगे और इसकी जो लेंथ है आप थोड़ा कम कर लीजिएगा। तो अब हम यहाँ पे जो है म्यूजिक ऐड करेंगे। तो ऐड ऑडियो पे क्लिक करिएगा, तो सेकेंड थर्ड वाले ऑप्शन पे आइएगा। फिर हम उसी वीडियो को जो है ऑडियो में कन्वर्ट कर लेंगे। तो इसका जो लिंक है आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। तो मैं आपको एक बार प्ले करके दिखाता हूँ।
क्या बोलते कंपनी कमाए ले बहुत मनी, इनको लग रहा साले बंदे अगले लग रहे बहुत फनी।
तो अब ये जो वीडियो मतलब ये जो म्यूजिक जितनी लेंथ है उसमें उतना हम एक बार कट लगाकर और ये वाला पार्ट जो है हम इसको डिलीट कर देंगे, क्योंकि जितना म्यूजिक रहेगा उतना ही वीडियो आप रखिएगा। फिर ये ब्लैक वाला इसको भी हम डिलीट कर देंगे। फिर यहाँ से जो है ऊपर एक्सपोर्ट कर देंगे, तो ये आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक शेयर और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो मेरे चैनल पर मिलते रहे। तो आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो, तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।